गुदुकुल के अमेंक अच्छाओं में आप सभी विद्याथियों का स्वागत है छगन अपने जिन्दगी में हमेशा सकरात्मक सोच रखें बच्चों के साथ खेल कूद करें प्रक्रिति के साथ सजे संदे पक्छियों की चहचाहट जील की कलकलाहट नदियों और प्रक्रिति के साथ खेलें प्रकृत्ति के वातावरन में स्वयम को समाहित करें तनाओं से दूर रहें मस्त रहें व्यस्त रहें यहीं जिन्दगी का फल सपा है यहीं सफलता का मापड़न तै करती है अब प्रकृत्ति के जितने नजदीक आएंगे उतना ही जीवन में शांती और सुकून पाएंगे इसलिए एक स्वस्त जीवन सैली को अपनाएं और अपने जिन्दगी को सांती, सुकून और विकास के पत पर अगर सर करें चदगन विगर कक्षाओं में हम लोगों ने मुगल समरज के स्थापत कला के बिताज बादशाह स्थापत कला का स्वरनकाल जिसके बारे में कहा जाता है साजहां के बारे में अध्यन किया था आज शादगन इसी गतिविधी को आगे बहते हुए अपने नोट्स कॉपे में हेडिंग मनाईगा और अंजेब लिखे कारकाल में लिखे लेंगे शादगन इसका जन्म 1618 में उज्जैन के निकट दूहद नमकस्थान में हुआ था हुआ था नेक्स्ट और अंजेब के पिता साजहां एवं माता मुम्ताज थी साजहां के चार पुत्र थे नमर एक डारा सिको नमर दो औरंग जेब नमर तीन सासुजा नमर चार मुराद साजहां के सासंकाल में दक्षिन भारत अथाद दक्टन का वाइसराय था दक्कन का वाइसराय अथाद गवर्नर था गवर्नर प्रमुक सुबेदार था यह दो बार यह दो बार डक्षिन भरत का सुबेदार बनाया गया था नमबर एक 1636 से 144 नमबर दू 1652 से 1657 और अजेब पहला मुगल बात्सा था जिसका दो बार राज्याभिसेख हुआ था प्रथम 1658 में आगरा में आगरा में तथा दिती 1669 में दिल्ली में दिल्ली में नेक्स्ट और अंजेब की नितियां मुगल समराज के पतन के लिए और अंजेब की नितियां मुगल समराज के पतन के लिए के लिए उत्तरदाई थी पतन के लिए उत्तरदाई थी थी नेक्स्ट और अंजेब के व्यक्तित्तु के के पहलूओं को को हम दो भागों में विभाजित करते हैं और अंजेब के व्यक्तित्तु के पहलूओं को हम दो भागों में विभाजित करते हैं करते हैं नमर एक नमर एक सकारात्मक पक्च अब लिखेगा हेडिक बनेगा शादगन और अंजेब के व्यक्तित्तु के सकारात्मक पक्च और अंजेब के व्यक्तित्तु के सकारात्मक पक्च लिखेगे नमर एक और अंजेब मुगल साशकों में सबसे ज़्यादा चरित्रवान था और अंजेब मुगल साशकों में सबसे ज़्यादा चरित्रवान था नमर दो इसने नित्य संगीत विश्यावर्ती पर रोग लगा दी थी इसने मदिरा पान सराव मदिरा पान पमा अफीम चरस गांजा अफीम चरस गांजा एवाम अन्य नसीले पदाथों नसीले पदाथों पर रोग लगा दी थी रोग लगा दी थी नेक्स्ट इसने तुला दान प्रथा तुला दान प्रथा अथाथ राजा को सिक्पों से तौला जाना इसने तुला दान प्रथा अथाथ राजा को सिक्पों से तौला जाना पर रोग लगा दी थी नेक्स्ट इसने जरोखा दर्शन दर्शन अथाथ बात्सा राजमहल के जरोखे से से एक निश्चित समय पर समय पर प्रजा को दर्शन देते थे इस प्रथा पर और अंजेब ने रोग लगा दी लगा दी इसने सिकों पर सिकों पर कलमा खुदवाना कलमा खुदवाना बंद करवा दिया इसने राजकोश से एक भी पैसा नहीं लिया राजकोश से एक भी पैसा नहीं लिया तठा तोपी सिलकर तोपी सिलकर एवं कुरान की आयते लिखकर कुरान की आयते लिखकर उसे उसे बाजार में बेचकर उसे बाजार में बेचकर बेचकर अपना गुजारा करता था और अजेव एक मित वई मित वई यानि कम खल्चिला मित वई अथाद कम खल्चिला साशक था और अजेव को उसके व्यक्तित में नहित अच्छे गुनू के कारण के कारण जिन्दा पीर बहुत इंपारण कोशन चादगा दर्वेश अथाद संत चलता फिरता दर्वेश अथाद संत कहा जाता है संत कहा जाता है जाता है और अंजेव के समय समय सबसे जादा जादा हिंदू मनसबदार थे जिनकी संख्या एक बटा तीन अथाद तैतीस ततिसत थी एक बटा तीन अथाद तैतीस ततिसत थी यह है चादगन और अंजेव के वक्तितु के सकारात्मक पक्ष पॉजेटीव पहलू जिसे आपको ध्यान रखना होगा क्या-क्या पॉजेटीव है चादगन हर वक्तितु में चादगन पॉजेटीव और नेगटीव दोनों होते हैं यदि किसी वक्तितु में पूरे तरीक से पॉजेटीव हो जाए तो वह भगवान बन जाए किसी के अंदर यदि पूरे तरीक से नेगटीव हो जाए तो वह दानों बन जाए वह लाक्षज बन जाए चदगन हुआ सैतान बन जाए चदगन हर वक्ति तुमें आपको सकरात्मक और नकरात्मक पक्ष दोनों देखने को मिलेंगे किसी में नकरात्मक पक जादा होते हैं सकरात्मक पक्ष कम होते हैं किसी में सकरात्मक पक्ष यादा होते हैं, नकरात्मक पक्ष कम होते हैं, ये मानों का विजिस्ट पहलू है, चदगन धर दखेगा, चदगन औरंजेव के वेक्तितु के चरितर चित्रन को जब हम लोग करते हैं, तो हमें दो पहलू निज़र आते हैं, सकरात्मकपक्ष और नकरात्मकपक्ष शाध्गन औरनजेव के वेक्तितू में positive क्या है सकरात्मक क्या है अच्छी बाते क्या है आप तो आपको अन्दर से इल्षा, द्वेश या उसके पती, नफरत की भावना नहीं आईगी शाध्गन है ना क्यों क्योंकि आप यदि किसी चीज में भी positive दखोगे तो फिर आपको उसको negativity नज़र नहीं आईगे negativity कम नज़र आईगे है ना तो उसलिए हमें सब positive पक्ष किसी के देखिए negative तो छदगन सब में है इंसान तो भगवान में भी negative धूंड लेता है तो इंसानों की अवकाद क्या है है ना तो छदगन ध्यान जेगा क्या है औरंजेब का वेक्तितु का शकरत्मक पक्ष छदगन मुगल सासकों में सबसे ज़ादा चलत्रवान सासक यदी कोई था तो औरंजेब था छदगन एस्वर विलासिता से कोशो दूर माश मदिरा से कोशो दूर रहने वाला यह सासक जिंदा पीर या चलता फिरता दर्वेश कहा जाता है छदगन पुछेगा किस मुगल सासक को जिंदा पीर या चलता फिरता दर्वेश या संत क्छा जाता है और अंजेब को कह जाता है चहतर रूप कियों कहा जाता है गीत संगीत पर रोक लगा दी कि बातसाहूं का सबसे प्रसंदिदा सौक गीbeyत संगीत-नित्य भोक लगा दिया विश्यादुती परोक लगा दी छदगन जितने भी नसिले पड़ात थे मदिरा, अफीम, चरस, गांजा, तमबाकू सभों परोक लगा दिया छदगन जितने भी दिखावे की प्रथा थी तुलादान प्रथा राजा को सिक्पों में तौला जाता था सिक्पों के द्वारा और उस सिक्पों को गरीबों में बार दे जाता था और अन्जेव ने पूछा क्या इससे तुम गरीबी दूर कर दोगे क्या तुम्हारा मकसर है केवल बाटसा को खुश करना और उसे काम निकलवाना नहीं, मैं ऐसे दिखावे को मैं नहीं मानता हूँ तुलादान प्रथा पर भी उसने ज़डगन रोग लगा दी थी राजा को सिक्पों से तौला जाता था तराजू में ज़डगन, ज़रोखा दसन, बाथसा सलामत एक नियत समय पेमाली जे सुबर 10 से 11 महल के ज़रोखे में आके बैठ जाते थे, प्रजा उनका दिदार करती थी, उनको सलाम करती थी और अंजेब ने कहा नहीं, तुम इस समय में कुरान पर हो, शरियत पर हो, अल्लाह को याद करो खुदा की इबादत करो, उससे तुम्हें फायदा होगा, मेरे दर्सन से तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला है इसलिए इसने ज़रोखा दर्सन पर भी दूख लगा दिया चदगन, आज की लोकतांतिक व्योस्था के लिए और अंजेब चदगन, खुद टोपी सिलकर गुजारा करता था कुरान की आयतें लिख करके उसे बजार में बेच कर गुजारा करता था नित्तु के पहले भी इसने दो रूम भर करके टोपियां रग दे थी और कहा था अपने दर्वारियों से कि इन टोपियों को बेच करके जितना खर्च आएगा उतने ही से मेरे अंतम संसकार करना राच को से एक रुप्या मतलेना जटगन आज वेतन बेधी के मामले में संसाधनों और सुईधाओं के बेधी के मामले में जब सांसदो और विधायकों की बारी आती है तो सभी एक हो जाते हैं, वहाना कॉंग्रेस होता है ना भाजपा होती है, सबों के हाथ उठ जाते हैं, क्या वितन बहाया जाएं, हाँ बहाया जाएं, क्या सुविधाय बहाई जाएं, सांसदोर विधायकों को, हाँ बहाई जाएं, जन्ता पर करो का बुझ बहेगा, क्या आ लिकर के गुजारा किया लेकिन राजकोस से एक भी रूपया नहीं लिया इसलिए इसे चलता फिता दर्वेश यह जिंदा पीर भी कहा जाता है तो छादगन और अंजेव का जीवन हम एक सबक देता है कि चलतवान बनना चाहिए और प्रजा के हित के बारे में सोचना चाहिए यह इसके वक्तितु के पॉजिटीव पहलू है शकारत्मक पहलू है ध्यान दखेगा पुछेगा किस मुगल बासा ने तुलादान पथा पदोक लगा दी और अंजेव किस मुगल बासा ने विश्चाविती पदोक लगा दी और अंजेव किस मुगल बासा ने जहरों का दर संद पर दोग लगा दिया और अंजेव ने लगा दिया था चदगन एक चीज़ों को ध्यान दें एक चीज़ों को मनंद करें एक चीज़ों को याद लखें चदगन जिंदा पीर चलता फिता दर्वेस या संद कहा जाने वाले शाशक के वक्तितु के नकरात्मक पहलू भी है लिखे नमबर एक, सबसे कटर सुनी मुसल्मान साशक था, सबसे कटर सुनी मुसल्मान साशक था, साशक था, नेक्स्ट, धार्मिक रूप से, अत्यधिक कटर होने के करण, किवल, इसलाम धर्म को सरुसर्ष्ट काता था, इसलाम धर्म को सरुसर्ष्ट काता था, बाकी धर्मों के पती, इसके मन में, सम्मान की भावना नहीं थी, नहीं थी, थी, यह भारत को डारूल हर्म, अत्यात काफिरों का देश कहता था, कहता था, तथा, इसे दालूल इसलाम, इसलाम अत्थात, इसलामिक रास्ट बनाना चाहता था, इसलामिक रास्ट बनाना चाहता था, इसने हिंदूओं पर तिर्थ यात्रा कर, एवां, जजिया कर लगा दिया, लगा दिया, इसने सिप्थों के नौवे गुरू, गुरू, तेग बहादूर, तेग, तेग बहादूर की हत्या दिल्ली के, के, चांदनी चौक में करवा दी, दिल्ली के, चांदनी चौक में करवा दी, दी, इसने, जार सरदार, जार सरदार, गोकला की हत्या, मत्हुरा में करवा दी, मत्हुरा में करवा दी, दी, इसने, सीवा जी के पुत्र, संभा जी, संभा जी, की हत्या, करवादी, तथा, सीवा जी के पौत्र, सीवा जी के पौत्र, एवां संभा जी के पुत्र, संभा जी के पुत्र, साहु को साहु को मुगल कैद में डाल दिया मुगल कैद में डाल दिया Next सिख्थों के अंतिम गुरू गुरुगोविन सिंके गुरुगोविन सिंके दो नो निहाल पत्रों फतेशी एवाम जोरावज सिंके फतेशी एवाम जोरावज सिंके के फतेशी एवाम जोरावज सिंके दिवार में चुन्वा कर प्लस्टर मरवा दिया ख़वा करके दिवार में चुन्वा कर कुरूरता पुन हत्या करवा दि कुरूरता पुन हत्या करवा दि next राजपुतों सिखों मराठों जाटों सतनामियों को अपना सत्रू बना लिया सत्रू बना लिया हिंदू अभिवादन जैसे प्रनाम प्रनाम इत्यादी पर रोक लगा दी बनारस का कासी विशुनाथ मंदिर बनारस का कासी विशुनाथ मंदिर मतुरा का केशो राए मंदिर केशो राए मंदिर कॉमा गुजरात का सोमनाथ मंदिर मंदिर को नस्ट करवा दिया नस्ट करवा दिया हो गया कम्प्रेट शाद गया वेरी गड़ बहुत अच्छे स्पेड़ आप लोगं के नेक्स देर करशान पार्सियों के पसिद पर वा नोरोज पार्सियों के पसिद पर वा नोरोज पर दोख लगा दी नोरोज पर दोख लगा दी नेक्स्ट तीर कनिशन जिस प्रकार यह हो गया अच्छादकन नकर रखमक पहलू जिस प्रकार इस पेन के फोले ने के फोले ने नेपोलियन का सरवनाश कर दिया था उस प्रकार दक्कन के फोले ने फोले ने और अंजेब का सरवनाश कर दिया सरवनाश कर दिया सत्रा सो साथ में और अंजेब की मृत्यू हो गई गई नेक्स्ट और अंजेब का मकबरा महराश्ट के और अंगाबाद में इस्थित है और अंगाबाद में इस्थित है चदकन ध्यान देंगे बहुत इंक्पार्ण कुष्टन है और जब दस सुप से आता है चदकन नकारात्मक क्या था और अंग्जेब में धालिमिक रूप से कट्टर था चदकन मतांद था अगबर के बिल्कुल विपुल था अगबर एक धर्मिर्पेक सा सकता और अंग्जेब एक सामपदाइक सा सकता अगबर सभी धर्मों का सम्मान कता था और अंजेव के वल इसलाम का सम्मान करता था बाकी धर्मों के पती आदर की भावना नहीं रखता था चदगयन अगबर ने धर्मिर पिक्षता रूपी विचारधारा से मुगल समराज्य के इमारत को बुलंदियों तक पहुचाया था और अंजेव ने सामप्रदैक्ता रूपी विच्विय मन से मुगल कालीन इमारत को निस्तनबूत कर दिया बरबात कर दिया पूरे तरीके से धरासाई कर दिया चदगयन ध्वस्त कर दिया और अंजेव की नितिया मुगल समराज के पतन के लिए बहुत उत्तरदाई थी। छदगन धालमिक रूप से या मतान सासक हिंदू धर्म के पती कुरूर भावना रखता था। तथा भारत को डालूल हर्ब अथात काफिरों का देश काता था। जो कि इसलाम में स्वास न करते हों, जो मूती की पूजा करते हों, वो काफिर हैं। ये कहना था इसका। छदगन ये भारत को डालूल इसलाम मनाना चाता था, इसलामिक देश मनाना चाता था, ये इसकी सोच थी, इसे आपको धान रखना होगा। छदगन, अकबर ने सिख्खों के साथ, लाजपुतों के साथ मराठों के साथ सब के साथ बहतर संबंद इस्थापित किये लेकिन और अंचेव ने सभों के साथ सतुत्रा पुन करवाई की छदगन सिखों के नवे गुरुत एक बहादूर की हत्या कर उनके सीज को दिल्ली के चान्नी सिवाजी के पुत्र संभाजी की कुरूर हत्या करवा दी और उनके मास को कुतों को खानों को केले फेक दिया और उनके जो सरीर का जो चमवाथा उसमें भूसा भरवा दिया चात्रगन सिखों के दसमें गुरु गुरु गोविन सिंग जी के दो नो निहाल पुत्रों फटे सिंग और जो रौगर सिंग को दिवार में खावा करके चात्रगन प्लास्टर मरवा दिया चुनवा दिया सोचिए कितनी कुरूर हत्या थी चात्रगन जारस्दार गोकला की हत्या करवा दी और मरठा समरज के संस्थापक सीवा जी के पुत्र संभा जी के पुत्र अथा सीवा जी के पौत्र साहू को मुगल कैद में नजर बंद कर दिया चद्गन कटता इसके मन में भरी भी थी है ना पालसियों के पसिद पर नो रोज पर लोग लगा दिया हिंदू पर फिर से तिथी अत्राकर और जजिया कर लगा दिया गैर मुसल्मानों पर चात्गन जबकि अक्बर ने इन पर लोग लगा दी थी चद्गन बनारस का कासी विश्वनाथ मंदिल, मतुरा का केशवराय मंदिल, गुजराप का सोमनाथ मंदिल पर भी इसने आकरवन कर दिया और इन्हें नष्ट कर दिया ध्वस्त कर दिया भरस्ट कर दिया चद्गन चर्दन और अंजेव की नीतियां मुगल समराज के पतंग के लिए उत्तर दाई थी इसलिए कहा जाता है कि जिस प्रकार इस्पेन के फोरे ने नेपोलियन का सरवनाश कर दिया उसी प्रकार डक्टन के फोरे ने दक्षिनभाद के फोरे ने और अंजेव का सरवनाश कर दिया च्छडगन 1989-19 वslकिए उम अने मेड the age of 89 years तलवाद लिए ये उत्तरभारत से रक्षिनबारत आता जाता लहा कभी रक्षिनबाद में मराठे भी द्रूप कर दें तो र। राष्पुत抵ी द्रूप कर दें 1707 इस्वी में इस साशक की मित्ती हो गई छादगन, इसका मकबरा महराष्ट के और अंगाबाद में स्थित है, धान रखेगा, बहुत-बहुत हिट कुस्टन है, पुछेएगा कौन सा मुगल बाथसा भारत को दादूल हर्ब काता था और अंजेब, दादूल हर्ब का अध क् का देश, और अंजेब भारत को कैसा राष्ट बनाना चाहता था, दादूल इसलाम, इसलामिक राष्ट बनाना चाहता था, ये सारे चीजों को छादगन याद रखेंगे, मनन करेंगे, अध्यान करेंगे, और एक चीजों को ध्यान दिजएगा, ताकि पत्युक्ता पर एक अगबर ने सर्धम संभाव की निती अपनाई वहीं और अंजेब ने धार्मिक टत्ता की निती का प्रिचार देते हुए मुगल समराज को पतन की और अग्रिसर कर दिया इसलिए छादगन ध्यान रखेगा पुछेगा किस मुगल सासक की नितियां मुगल समराज के पतन के लिए सबसे ज़्यादा उत्तादाई थी और अंजेब की नितियां मुगल समराज के पतन के लिए सरवाधिक उत्तादाई थी इसे आपको ध्यान रखना है छादगन है ना बहुत बहुत इंपर्टेंट है जब दसुप से आता है प्रत्युक्ता परिक्छों में है ना नेक्स लिखेगा छद्गन मुगल कालीन कला एवं संस्कृति मुगल कालीन कला एवं संस्कृति लिखेगा छद्गन इस्थापत्य कला इस्थापत्य कला लिखे हैं बाबर के समय स्थापत्य कला बाबर के समय स्थापत्य कला लिखे बाबर के सिनपती मीर बाकी ने पनरसो सप्टाइस में उत्तर प्रदेश के आयुध्या में सर्यू नदी के टटपर सर्यू नदी के टटपर बाबर के नाम पर बाबर के नाम पर बाबरी महजिद बाबरी महजिद का निर्मान करवाया था बाबरी महजिद का निर्मान करवाया था था नेक्स्ट बाबर फलों फूलों बाग बगिचों का बेहद शौकिन सा सकता बेहद शौकिन सा सकता नेक्स्ट हरिम नहींगा हुमायू के समय इस्थापत्य कला हुमायू के समय इस्थापत्य कला लिखे है खुमायू ने दीन पनाह नगर दीन पनाह नगर एवाँ उसके अंदर दीन पनाह महल महल का निर्मान दिल्ली में करवाया था नेक्स्ट दिल्ली में हुमायू के मकबरे का निर्मान इसकी पत्नी हाजी बेगम या हमीदा बानो बेगम हाजी बेगम या हमीदा बानो बेगम बेगम ने ने लाल पत्थरों से करवाया था करवाया था इस इमारत को इस इमारत को ताज महल का पूर्व गामी गामी कहा जाता है ताज महल का पूर्व गामी कहा जाता है क्योंकि इस इमारत को देख कर ही साजहा ने इस इमारत को देख कर ही साजहा ने आगरा में ताज महल पनवाया था ताज महल पनवाया था next हुमायू के मकबरे के साथ चार अन्य मकबरे भी मौजूद हैं हुमायू के मकबरे के साथ चार अन्य मकबरे भी मौजूद हैं अकबर के समय स्थापते कला अकबर के समय स्थापते कला next लिखे अकबर ने फटेपूर शिक्री सहर के स्थापना की फटेपूर शिक्री सहर के स्थापना की तथा इसे मुगल समरज की राज़धानी बनाया था मुगल समरज की राज़धानी बनाया था राज़धानी बनाया था next अकबर ने तीन लाल किले बनवाए थे अकबर ने तीन लाल किले बनवाए थे नमर एक आगरा का लाल किला आगरा का लाल किला नमर दो इलाहाबाद का लाल किला इलाहाबाद का लाल किला नमब तीन लोहौर का लालकिला लोहौर का लालकिला अकबर ने अपने राजधानी फटेपुश शक्री में शक्री में निम्न इमारतों का निर्मान करवाया था निम्न इमारतों का निर्मान करवाया था नमब एक जोधा बाई का महल जोधा बाई का महल नमब दो बीदबल का महल महल नमब तीन मर्यम उजमानी मुगल सुल्तान के मुगल बात्साहों के सबसे प्री पत्नी को मर्यम उजमानी का उपानी मिल्द था मुगल सासकों के सबसे प्री पतनी को मर्यम उजमानी का उपारी मिलता था मर्यम उजमानी का महल next इबादत खाना इबादत खाना next पंच महल पंच महल देज़ देख रिखेगा इसमें बौध प्रभाव नजर आता है बौध प्रभाव नजर आता है सेख सलीम चिस्ती का मकबरा गुचरात विजय के उपलक्ष में अगबर ने बुलंद दर्वाजा का निर्मान अपनी नहीं रजधानी फतेपुर्श शिक्री में में किया था यह भारत का लाग पत्थरों से निर्मित सबसे उचा दर्वाजा है सबसे उचा दर्वाजा है दर्वाजा है छटगन ध्यान दिजेगा क्या सवाल पुछे जाएंगे पुछेगा निम्ली खित में से कौन सा लालकिला अकबर ने नहीं बनवाया था नमबर एक अगरा का लालकिला नमबर दो लहौल का लालकिला नमबर तीन दिल्ली का लालकिला नमबर चार इलहाबाद का लालकिला चादगन दिल्ली का लाल किला अगबर ने नहीं बनवाया था साजहा ने बनवाया था चादगन फिर आपसे पुछेगा इसी क्रम में ध्यान दिजेगा पुछेगा फटेपूस शिक्री की स्थापना किसने के थी किस मुगल बात्सा ने फटेपूश्चिक्री के समना के थी अगबने के थी किस मुगल बात्सा ने फटेपूश्चिक्री को मुगल समराज की नहीं राजधानी बनाया था अगबने बनाया था ध्यान रखेगा चर्णन फटेपूस श्क्री में अगबन ने अनेक इमारतों का निर्मान करवाया जोदावाई का महल, मरियमुज़मानी का महल, बिर्बल का महल चर्णन इबादत खाना, सेख सलिम चस्ति का मगबरा, बुलन दरवाजा, पंच महल पंच महल में किस परकार का प्रभाव नजर आता है, बहुत प्रभाव नजर आता है चर्णन इसने बिर्बल के महल, जोदावाई के महल, मरियमुज़मानी का महल, इत्यारी तो बनवाया ही पंच महल का भी निर्मान करवाया था चाटगन इबादत खाना का भी निर्मान इसने फटेपूस शिक्री में करवाया था जो 1575 में स्थापित किया गया और 1578 में सभी धर्मों के लिए खोल दिया गया था चाटगन गुजरात विजय के उपलक्ष में अकबर ने कौन सा पसिद पतिक चिन बनवाया था बुलंद दर्वाजा या भारत का लाल पथरों सनिर्मित सबसे उचा दर्वाजा है चाटगन जिसे बुलंद दर्वाजा कहा जाता है कभी मौका लगे आगरा से मात 35 किलोमेटर दूर है फटेपूस शिक्री ताज महल का तो दिदार करें ही करें प्रेम और महब्बत का पतिक लेकिन फटेपूस शिक्री जाना भी ना भूलें अकबर की रास्थानी है ना ध्यान रखेगा फटेपूस शिक्री कहा है उत्तर प्रदेश में आगरा के निकाटिस्तित है उचालगन अकबर दोरा बनाई गई हरीक इमारतों के नाम को यार र करतना है यह फिस्मरन करना है बहुत बहुत इंपरंट है यह भी छणिटरबायक्षौं के लिए तो आज खचिछरगन क्ष्ण कमरें यहीं पर वीराम देंगे अगली क्रशों में हम लोग जहागी रोशा जहां के की स्थाबत्य कराहाब साथ साथ और अंज्येवू के सम्म इस्थाप्तकला के बारे में भी जनकारी हासिल करेंगे तब तक के लिए आप समों को मेरे सुब कामनाएं सुबा सिर्वाद